प्यारे दोस्तों नमस्कार, आज के इस नए और महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन नई जानकारी दूंगा। दोस्तों इसमें सरकारी नौकरी सीधी भर्ती की बात करेंगे। बलरामपुर और राजनांदगांव जिले में जो है आ, सरकारी नौकरी के लिए भर्ती आ, के लिए आवेदन शुरू हो चुकी है। दोस्तों इन आ, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक सौ अंठानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया चालू हो चुकी है। आपको आवेदन कैसे करना है, कब तक आवेदन करना है, कौन कौन इसमें आवेदन कर सकते हैं, कब तक आवेदन कर सकते हैं, कौन सा कैटेगरी के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं, इस प्रकार की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाले है। दोस्तों इसमें जो खुशखबरी की बात यह है कि छत्तीसगढ़ शासन का आदेश आया हुआ था कि नौ हज़ार छः सौ तेईस पदों पर डायरेक्ट भर्ती होगी। इन्हीं में से जो है भर्ती की प्रक्रिया चालू हो चुकी है। गरियाबंद के लिए भी कुछ समय पहले जो है आवेदन मंगाए गए थे। उसके बाद अब दोस्तों बलरामपुर राजनांदगांव में भी इसकी शुभारंभ हो चुकी है। इसमें तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती की जाएगी। तो आपके पास सरकारी नौकरी पाने का एक सुनहरा अवसर है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहे, आपको इस वीडियो में मैं आप संपूर्ण जानकारी दूंगा। यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की यह वीडियो। दोस्तों वीडियो की शुरुआत जो है कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला रायपुर से करते हैं। सूचना आया हुआ है जिसमें पंद्रहवें वित्त आयोग के हेल्थ ग्रांट के अधीन संविदा भर्ती के पद जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की अनारक्षित संवर्ग की संशोधित प्रतीक्षा सूची, अनुसूचित जाति संवर्ग के संशोधित चयन तथा संशोधित प्रतीक्षा सूची एवं अन्य पिछड़ा संवर्ग की संशोधित प्रतीक्षा सूची जो है पुनः साइट में अपलोड कर दी गई है। दोस्तों आप जा कर के साइट में देख सकते हैं, या आपको जो डायरेक्ट सूची देखना है तो जो है आ, मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहां से आप जा कर के डाउनलोड भी कर पाएंगे। दोस्तों अब हम आगे बात कर लेते हैं कार्यालय कलेक्टर राजनांदगांव परियोजना प्रशासक आदिवासी विकास परियोजना राजनांदगांव के लिए। तो विशेष इसमें बोला गया कि विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा के पात्र युवाओं के लिए तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के रिक्त पदों की भर्ती है तो यह विज्ञापन जारी की गई है। दोस्तों इसके लिए आपको जो है तीस सात दो हज़ार बाईस सायं पाँच बजे तक निर्धारित प्रारूप में आवेदन भेजने हैं। तो आपको जो आवेदन का प्रारूप नीचे मिल जाएगा, आप उसी आपको प्रारूप में दिखा दूंगा, उसी प्रारूप में भर करके आपको तीस सात दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक जो है जो आवेदन प्रेषित करना है। तो देखिए इसके लिए जो कौन कौन से पोस्ट है, तो चतुर्थ श्रेणी भृत्य नियमित वेतनमान इसके लिए इस प्रकार तेरह सौ ग्रेड पेमेंट रहेगा और वेतन मैट्रिक्स लेवल वन का है। चतुर्थ श्रेणी भृत्य नियमित विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा इसके लिए उनतीस पद है और कक्षा आठवीं इसके लिए योग्यता रखी गई है। और तृतीय श्रेणी के लिए सहायक ग्रेड थ्री वेतनमान बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ग्रेड पेमेंट उन्नीस सौ, वेतन मैट्रिक्स लेवल फोर। और इसके लिए जो क्रमांक वन में देख रहा है कि विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा के लिए तृतीय श्रेणी के लिए जो विज्ञापन जारी किए गए, कुल रिक्त पदों की संख्या सत्रह है और योग्यता इसके लिए कक्षा बारहवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। नियम एवं शर्तें, नियम एवं शर्तें की बात की जाए तो तृतीय श्रेणी के लिए बारहवीं, चतुर्थ श्रेणी के न्यूनतम आठवीं होना चाहिए। उपरोक्त पद छत्तीसगढ़ शासन आदिम अनुसूचित जाति विकास विभाग रायपुर द्वारा सृजित पदों की संख्या कम अधिक करने की जो है और अंतिम निर्णय सर्वमान्य होगा इसके लिए। उसके जो है आवेदक को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। राजनांदगांव जिले में निवासरत विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा वर्ग के अभ्यर्थी को ही प्राथमिकता दी जाएगी। उपरोक्त पदों पर चयन समय विशेष पिछड़ी जनजाति वर्ग के उम्मीदवार को अनुविभागीय अधिकारी द्वारा जारी स्थायी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा और छत्तीसगढ़ शासन द्वारा विशेष पिछड़ी जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए समय समय पर जारी भर्ती नियम निर्देशों का पालन किया जाएगा। आवेदक के समस्त आवश्यक प्रमाण पत्र जीवित एवं वैध होना अनिवार्य है। आवेदन भरते समय आवश्यक सावधानी बरते और आवेदन पत्र कार्यालय में जमा होने के बाद अभ्यर्थी द्वारा जन्मतिथि एवं अन्य बिंदुओं पर परिवर्तन मान्य नहीं होगा, इसलिए जो है आपको आवेदन को साफ साफ स्पष्ट अक्षर में भरना है। आवेदक की जो न्यूनतम एक जुलाई 2022 को 18 वर्ष एवं अधिकतम 35 वर्ष होनी चाहिए और 5 वर्ष की छूट केवल एक बार के लिए दे होगी। इस प्रकार से दोस्तों इसमें और जो है विभिन्न प्रकार के नियम और शर्तें रखी गई है जिसको आपको फॉलो करना है। आवेदन पत्र का प्रारूप, आवेदन पत्र जो है आपको जमा करने की अंतिम तिथि जो है आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है उसको स्वप्रमाणित करके जो है तीस सात दो हज़ार बाईस को शाम पाँच बजे तक जमा किए जाएंगे। इस तिथि के पश्चात प्राप्त होने वाला आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा एवं डाक के माध्यम से समय सीमा के बाद प्राप्त होने वाला आवेदन पर मान्य नहीं किया जाएगा। विज्ञापन जारी होने के पूर्व प्रस्तुत आवेदन भी मान्य नहीं किए जाएंगे। चयन हेतु अभ्यर्थी की पात्रता अपात्रता के संबंध में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार कलेक्टर जिला राजनांदगांव को होगा। ये आवेदन का प्रारूप है। इस प्रारूप में भर करके आपको जो है आवेदन प्रस्तुत करना है, आवेदन सेंड करना है। ये इसमें आपके जो भी हाई स्कूल, हायर सेकेंडरी, स्नातक, स्नातकोत्तर, कंप्यूटर, ये भी जो आपके पास डॉक्यूमेंट है उसको भर करके सेंड करना है। संलग्न प्रमाण पत्र की सूची, तो इस प्रकार से आपको जो है जो संलग्न करेंगे उस पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर आवेदक के पूर्ण हस्ताक्षर कर लेने हैं। अब हम आगे बात कर लेते हैं बलरामपुर जिले की। इसमें देखिए दोस्तों, कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास बलरामपुर रामानुजगंज मुख्यालय बलरामपुर छत्तीसगढ़ के लिए यह प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई। विशेष रूप से कमजोर जनजाति वर्ग पीवीटीजी के शिक्षित युवाओं को विभिन्न विभागों के तृतीय गैरपालिक एवं चतुर्थ श्रेणी के पदों में नौकरी दिए जाने के निर्देश के अनुपालन में दिनांक दो आठ दो हज़ार बाईस को सायं चार बजे तक विशेष रूप से कमजोर जनजाति वर्ग के शिक्षित युवा वर्ग जिला स्तर पर सहायक आदि आयुक्त आदिवासी विकास बलरामपुर कार्यालय में व विकास खंड स्तर पर सभी जनपद पंचायत कार्यालय में आवेदन जमा कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको कहाँ कहाँ विकास खंड स्तर पर सभी जनपद पंचायत कार्यालय में आवेदन जमा कर सकते हैं। निर्धारित प्रपत्र अर्हता अन्य शर्तें जिला के एनआईसी के वेबसाइट जो है W W W dot Balrampur dot government dot in पर देखा जा सकता है। आवेदक का बलरामपुर जिले का निवासी होना अनिवार्य है। शैक्षणिक प्रमाण पत्र के साथ साथ स्थायी जाति प्रमाण पत्र, विशेष पिछड़ी जनजाति होने का प्रमाण पत्र भी आवेदक को जो है आवेदन पत्र के साथ अनिवार्य रूप से जमा करना होगा। इस प्रकार से इसमें दी गई है। इसके बाद बात की जाए, देखिए विशेष रूप से कन, जो कमज़ोर जनजाति वर्ग के लिए ये है, तो इसमें जो विभाग का नाम क्या रहेगा, कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी बलरामपुर, पद नाम जो है सहायक शिक्षक तृतीय श्रेणी के लिए, चतुर्थ श्रेणी के लिए विभाग का नाम रहेगा तो जो चतुर्थ श्रेणी के लिए तो इसमें कार्यालय उप संचालक पशु चिकित्सा सेवाएं बलरामपुर, कार्यालय जिला चिकित्सा अधिकारी बलरामपुर, सहायक आयुक्त आदिवासी विकास विभाग बलरामपुर और सहायक आयुक्त आदिवासी विकास बलरामपुर। तो इसमें स्वच्छकर्ता परिचारक सह चौकीदार, इसके लिए जो है भृत्य और इन विभाग के लिए भृत्य नियमित और इसके लिए भृत्य आकस्मिक स्थापना। तो इस प्रकार के दोस्तों इन विभागों में जो है जो इस पद नाम के जो है भर्ती पदों पर भर्ती की जाएगी। और जो बलरामपुर कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी के लिए सहायक शिक्षक तृतीय श्रेणी के लिए तो आवेदक के पास जो है निम्न जो है आवेदक के साथ जो है आवेदन के साथ आवेदक को निम्नलिखित दस्तावेज लगाना अनिवार्य है। बलरामपुर जिले का निवास प्रमाण पत्र, स्थायी जाति प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, सहायक शिक्षक हेतु हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण, दो वर्षीय प्रारंभिक शिक्षक प्रशिक्षण डी एड डी एल एड होनी चाहिए। चतुर्थ श्रेणी हेतु कक्षा पाँचवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। रोजगार कला का जीवित पंजीयन, विशेष रूप से कमजोर जनजाति के प्रमाण पत्र, आयु अठारह वर्ष से चालीस वर्ष तक किसी भी प्रकार के विवाद की स्थिति में कलेक्टर बलरामपुर, जिला बलरामपुर, रामानुजगंज का अंतिम निर्णय होगा। इसके बाद ये आवेदन का प्रारूप है। इस प्रारूप में जो है इस भर करके आपको जो है विभाग को सेंड करना है। तो आपको कहाँ कहाँ जमा कर सकते हैं, ये विकासखंड स्तर पर प्रत्येक जनपद पंचायत के कार्यालय में आप जमा कर सकते हैं और यह सहायक आयुक्त आदिवासी विकास बलरामपुर कार्यालय में या विकासखंड स्तर पर। तो इस प्रकार से आपको यहाँ जो है आवेदन को सेंड कर देना है। दोस्तों इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या होती है तो कमेंट करके आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.